दोस्तों, जब भी आप अपना कोई काम शुरू करने जाते हैं या फिर कोई आप अपना बिजनेस करने जाते हैं तो आपके मन में एक विचार आता है कि आखिर इसमें कितना पैसा लगने वाला है। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो पैसे को लेकर अपना बिजनेस नहीं स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर कोई अपना काम शुरू नहीं करना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों, आज के इस video में जो businessidea बताने जा रहा हूँ वो सिर्फ आप पाँच हज़ार से शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास पाँच हज़ार है तो कोई भी काम के अलावा आप खुद का काम कर सकते हैं और इससे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी होने वाला है। ये नहीं है कि आप इसमें अगर पाँच हज़ार लगा कर शुरू करेंगे तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा, इसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी होने वाला है। तो चलिए इस video को करते हैं शुरू और जानते हैं उन पांच बिजनेस के बारे में जो आप सिर्फ पाँच हज़ार से शुरू करके इसे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों पापड़ बनाने के बिजनेस। आपको पता होगा दोस्तों आज गर्मी के दिन आ रहा है और गर्मी हो या सर्दी लोग पापड़ खाना पसंद करते हैं, चाहे वो खाने के साथ खाए या फिर ऐसे ही खाए। गली में घूम घूम कर आपको पापड़ दिखने वाले मिल जाते हैं। तो अगर आपको पापड़ बनाने आता है या फिर आप नहीं आता है तो आप इंटरनेट से भी सीख सकते हैं या किसी के मदद से सीख सकते हैं और फिर आप पापड़ बनाकर उसको बेच सकते हैं। आपको मालूम होगा इसमें बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट लगने वाला है और ये आप चाहे तो पाँच हज़ार आपके पास है तो एक बार पाँच हज़ार लगाकर आप इसे शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बेचना हो तो आपके पास साइकिल वगैरह होगा, आप उसके जरिए इसको घूम घूम कर बेच सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। तो जो पापड़ बनाने का बिजनेस है वो भी एक आपके लिए काफ़ी बेस्ट businessidea है जो आप पाँच हज़ार के अंदर शुरू कर सकते हैं और इसको स्टार्ट करके आप काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दूसरा है दोस्तों नमकीन भुजे का बिजनेस। गांव में तो ज़्यादातर आपने देखा होगा नमकीन या भूजा दोस्तों गली गली में बिकता है और शहर में भी आपको किसी न किसी मार्केट में दिख-, देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको ये बिजनेस करना है तो आपको सिंपली क्या करना होगा, नमकीन और भूजे कुछ इकट्ठा करना है, बनाना है, खुद से बनाना है। उसके बाद आप इसको पैकिंग करके भी बेच सकते हैं या फिर इसको खुले में लेकर गली गली घूम कर बेच सकते हैं या फिर कार्ट के जरिए ठेला गाड़ी होता है उसके जरिए इसको बेच सकते हैं। तो जो भूजा बनाने का बिजनेस है ये भी एक काफ़ी मज़ेदार बिजनेस है और यकीन करिए आप इसको पाँच हज़ार से शुरू कर सकते हैं। तो भूजा बनाने का बिजनेस है दोस्तों ये पाँच हज़ार से शुरू हो जाएगा। आपको एक बार इसको सामान भरना है, उसके बाद आप इससे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तीसरा है दोस्तों रोल और मोमोज का बिजनेस। आपको पता होगा दोस्तों रोल और मोमोज हर किसी को खाना पसंद होता है। फास्ट फूड तो आजकल हर जगह बिक रहा है और गली गली में इसका अलग अलग स्टॉल खुल रहा है। तो अगर आपको कोई बिजनेस करना है, अगर आपको रोल या मोमोज बनाने आता है तो ये काम कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करने आता है, बनाने नहीं आता है तो आप क्या करिए, इसको होलसेल में खरीदिए, मिल जाता है और हर एक पीस पे आपको पाँच से सात रुपये का बचत हो जाएगा और मोमोज पे भी आपको दो तीन रुपये का बचत हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, हर थोक भाव में खरीदना है, फिर आपको उसको गर्म करके बेच देना है। इसमें आपको बिल्कुल कोई भी ज़्यादा ना तो काम करना है ना ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना है। एक बार आपको माल खरीदना है, स्टॉल लगाना है और उसके बाद आप इसको गर्म करके बेच सकते हैं।
आप यकीन नहीं करेंगे, आपको इससे काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा और दिन का आप रोज हज़ार से दो हज़ार तक प्रॉफिट कमा सकते हैं। एक बार आप पाँच हज़ार का स्टॉक रखेंगे, उसके बाद आप उसको बेचकर फिर उसे जो प्रॉफिट आएगा उसको इसी में इन्वेस्ट करके और कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे आपको इससे दो हज़ार, तीन हज़ार रोज़ का बचत हो जाएगा। तो ये जो रोल और मोमोज का बिजनेस है काफ़ी अच्छा बिजनेस है और काफ़ी प्रचलित बिजनेस है और इसको हर कोई आजकल खाना पसंद करता है। तो ये बिजनेस भी आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है अगर आप कोई पाँच हज़ार के अंदर business idea खोज रहे हैं तो। अगला है दोस्तों समोसे या कचौड़ी का बिजनेस। जब भी आप दोस्तों शाम को मार्केट जाते हैं या फिर आप देखते होंगे कि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो घूम घूम कर समोसा और कचौड़ी बेचते हैं। तो अगर आपको कोई बिजनेस करना है और आपको समोसे बनाने आते हैं और कचौड़ी बनाने आते हैं तो आप समोसे और कचौड़ी का बिजनेस कर सकते हैं। इसको सिंपली क्या करना है, आपको एक बार ही इन्वेस्टमेंट करना है और आप इन सारी चीज़ों को आप घर पे बना सकते हैं। बनाने के बाद इसको आपको गर्म करके बेचना होता है। ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं है और ज़्यादा इसमें मेहनत भी नहीं है। अगर आपको ये स्किल नहीं आती है तो आप सीख लीजिए, सीख कर आप इसको बनाकर बेच सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप सीखेंगे आपको और भी आइडिया आता जाएगा और आप उससे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो समोसा और पकौड़ी या कचौड़ी का बिजनेस है, ये भी काफ़ी अच्छा बिजनेस है। पाँच हज़ार के अंदर आप इसको शुरू कर सकते हैं और इससे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। आखिरी है दोस्तों बर्गर और चाउमीन का बिजनेस। आपको पता होगा दोस्तों शाम को आपको बर्गर या चाउमीन खाने पसंद होते हैं, हर हर कोई इसको खाना पसंद करता है। जो बर्गर और चाउमीन है दोस्तों इसको बनाने में बहुत ही कम खर्च आती है। अगर आप एक तीस रुपये का पैकेट लाकर चाउमीन बनाएंगे तो उसे आप सौ रुपये तक आराम से बेच सकते हैं। तो इस बिजनेस में भी दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। तो अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं, पैसा कम है या फिर आप खाली बैठे हैं और कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो ये बिजनेस आप ट्राई कर सकते हैं। आपको दस से पंद्रह दिन किसी एक जगह पर लगाना है, उसके बाद आपका मार्केट खुद ग्रो हो जाएगा। बर्गर बनाने में भी दोस्तों ज़्यादा खर्च नहीं आता है। इसमें भी आपको एक बर्गर बनाने में पाँच से सात रुपये खर्च आएगा और उसको आप पंद्रह से बीस रुपये में आराम से बेच सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इससे काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। जो बर्गर और चाउमीन का बिजनेस है ये भी काफ़ी प्रचलित बिजनेस है। तो इस प्रकार दोस्तों ये पांचों बिजनेस को आप पाँच हज़ार में करके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये video पसंद आएगा और video पसंद आए तो video को लाइक करना और इसी प्रकार का business idea के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।